Hello guys, welcome to youtube channel website Hindi. आज के वीडियो में बात करूंगा फ्री लैपटॉप योजना के बारे में। Bihar Free Laptop Yojana का फॉर्म निकल गया है। यदि आप छः से बारहवीं तक के स्टूडेंट हैं तो आसानी से इस योजना के लिए आवेदन फॉर्म भर सकते हैं। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है, यदि आप छः से बारहवीं तक के स्टूडेंट हैं तो आसानी से इस फॉर्म को भर सकते हैं। नीचे स्क्रॉल डाउन करने के बाद में यहाँ पर आप देख सकते हैं डेट मिल जाता है। अंतिम डेट आज ही तक है, जो कि आपको फॉर्म भर देना चाहिए। नीचे स्क्रॉल करने के बाद में यहाँ पर देखिए लिंक मिल जाता है, जहाँ से आसानी से आप फॉर्म को भर सकते हैं। यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप समझाया भी गया है कि आपको किस तरह से फॉर्म को भरना है। यहाँ पर देखिए इक्कीस नंबर तक रजिस्टर करने का ऑप्शन आ जाता है। इसका स्क्रीनशॉट भी यहाँ पर मैं लगा दिया हूँ, जिसको भरने के बाद में आसानी से आप रजिस्टर बटन पर क्लिक करके रजिस्टर कर देंगे। सबसे पहले आपको यहाँ पर दिए गए लिंक पर क्लिक करना है। देखिए यहाँ पर लिंक मिल जाता है, इस पर क्लिक कर देना है। न्यू टैब में आपके सामने इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। दोस्तों यदि आप मोबाइल पर कर रहे हैं तो मोबाइल के ब्राउज़र को डेस्कटॉप वर्जन में कन्वर्ट कर लीजिए, ताकि इस तरह का इंटरफेस आपके सामने दिखाई दे। यहाँ पर देखिए दिया हुआ है चूज क्लास, यहाँ से क्लास को सिलेक्ट करना है, जैसे कि टेन इलेवन जो भी हैं आप यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पर अप्लीकेंट का नाम दर्ज करना है, जो भी अप्लीकेंट का नाम दर्ज करेंगे। मदर्स नेम दर्ज करना है, फादर्स नेम दर्ज करना है। यहाँ पर यहाँ पर देखिए डेट ऑफ बर्थ सिलेक्ट करना है इस कैलेंडर के माध्यम से। जो भी डेट ऑफ बर्थ आपका होगा आप यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद में आप यहाँ से नंबर सिलेक्ट करेंगे इस तरह से। जेंडर सिलेक्ट करेंगे, यहाँ से मेल फीमेल जो भी होगा यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। यहाँ से मोबाइल नंबर दर्ज करेंगे। मोबाइल नंबर दर्ज करने के बाद यहाँ पर देखिए ईमेल आईडी दर्ज करेंगे। ईमेल आईडी दर्ज करने के बाद send OTP to verify the email ID के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। ऐसा करने से यह ईमेल वेरीफाइड हो जाएगा। यहाँ से नेशनलिटी सिलेक्ट करेंगे, इंडियन जो भी है सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पर एड्रेस डालेंगे, कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस। यहाँ पर पिन कोड डालेंगे। यहाँ पर देखिए स्कूल का नाम दर्ज करेंगे, साथ में एड्रेस भी लगा देना है। यहाँ पर देखिए कहा जा रहा है कि आपके पास मोबाइल है, लैपटॉप है, टैबलेट है, अगर है तो यस बटन पर क्लिक करिए, नहीं है तो नो बटन पर क्लिक करिए। यहाँ से स्टेट का चुनाव करिए, जैसे कि बिहार। यहाँ से डिस्ट्रिक्ट का चुनाव करिए, जो भी डिस्ट्रिक्ट में आप रहते हैं आप चुनाव यहाँ से कर सकते हैं। यहाँ से ब्लॉक का चुनाव करिए, जो भी ब्लॉक है आप यहाँ से कर सकते हैं। यहाँ पर चूज फाइल पर क्लिक करके पासपोर्ट साइज फोटो अपलोड करना होगा। पासपोर्ट साइज फोटो का साइज है वो बीस के बी से पचास के बी के बीच होना चाहिए। सिग्नेचर अपलोड यहाँ से करना होगा, जो भी सिग्नेचर का साइज है बीस के बी से पचास के बी में अपलोड करना है। नीचे सबसे देखिए डिक्लेरेशन दिया हुआ है, यहाँ से एक्सेप्ट करना है। एक्सेप्ट करने के बाद रजिस्टर बटन पर क्लिक कर देना है।
आपके सामने यहाँ पर देखिए दिखाई देगा कि रजिस्ट्रेशन नंबर, इस रजिस्ट्रेशन नंबर से आप स्टेटस भी जान सकते हैं। यदि आप जानना चाहते हैं कि आपका परीक्षा कब होगा, यहाँ पर देखिए एडमिट कार्ड और रिजल्ट का भी तिथि दिए गए हैं। इस तरह से आसानी से आप फ्री लैपटॉप योजना में फॉर्म भर के आप स्टेटस भी चेक कर सकते हैं। यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें और website Hindi चैनल को सब्सक्राइब करें। इस वीडियो से संबंधित कोई भी सवाल या सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में बताएं। मिलते हैं नई वीडियो में, धन्यवाद।